एक गांव में एक बहुत पुरानी गुफा थी। उस गुफा के आसपास कोई भी जाने की हिम्मत नहीं करता था, क्योंकि गांव वालों का मानना था कि वह खूनी गुफा है। जो भी उस गुफा में जाता है, वह फिर कभी लौट के वापस नहीं आता। फिर एक दिन की बात है, रामू जंगल में लकड़ियां काटने जाता है। वह लकड़ियां काट कर जंगल से वापस आ रहा होता है, तभी बहुत तेज बारिश शुरू हो जाती है। उसकी सारी कटी हुई लकड़ियां भीगने लगती हैं।
अरे ये क्या? जब मैं सुबह निकला था तब तो बारिश के कोई आसार नहीं दिख रहे थे। अब अचानक ये बारिश कहाँ से शुरू हो गई? हम्म, अब क्या करूं? तभी उसे एक गुफा दिखाई देती है। अरे यह तो वही खूनी गुफा है। इसमें तो जो जाता है वह कभी लौट के नहीं आता। अब मैं क्या करूं? इस गुफा में जाऊं या ना जाऊं? मेरे पास कोई दूसरा रास्ता तो है नहीं। एक काम करता हूँ, थोड़ी देर इस गुफा में रुक जाता हूँ।
रामू उस गुफा के अंदर चल देता है। अंदर जाने पर उसे डरावनी आवाजें सुनाई देती हैं। वह इधर उधर देखता है किंतु उसे कोई भी दिखाई नहीं देता। फिर वह थोड़ा और अंदर की ओर चला जाता है और फिर कभी वापस लौट के नहीं आता। उधर गांव में रामू की पत्नी और उसका बेटा चिंटू उसका इंतजार करते रहते हैं, लेकिन पूरी रात गुजर जाती है और रामू घर वापस नहीं आता। फिर अगले दिन सुबह होने पर रामू की पत्नी और उसका बेटा गांव वालों के पास जाते हैं और उन्हें रामू के लापता होने के बारे में बताते हैं। अरे भैया, मेरे पति कल जंगल गए थे लकड़ियां काटने, परंतु वे घर वापस लौट के नहीं आए। कोई मेरी मदद करो उन्हें ढूंढने में।
अरे बहन यशोदा, मैंने रामू को कल जंगल में देखा था। वह लकड़ियां काटकर घर की ओर आ रहा था। तभी तेज बारिश होने लगी और वह उस बारिश से बचने के लिए उस खूनी गुफा में चला गया। तुम तो जानती ही हो वह खूनी गुफा है। उस गुफा के अंदर जो भी जाता है वह कभी वापस लौट के नहीं आता है।
हे भगवान, अब मेरे पति का क्या होगा? शामू भैया, आप हमारी मदद कीजिए। आप कुछ गांव वालों को अपने साथ लेकर उस गुफा में जाइए। क्या पता आपको मेरे पति और बाकी गांव वाले जिंदा मिल जाएं।
नहीं नहीं बहन, हम वहां मरने के लिए नहीं जाएंगे। सब बोलते हैं उस गुफा में एक चुड़ैल है, जो भी उस गुफा में जाता है वह उसे कच्चा खा जाती है। नहीं नहीं, हमें माफ करो, हम तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकते।
फिर यशोदा और उसका बेटा हताश होकर वापस अपने घर की ओर चल देते हैं। अपनी माँ को परेशान देख चिंटू अपनी माँ को बोलता है,
माँ माँ, तुम परेशान मत हो, मैं बाबा को वापस घर लेकर आऊंगा।
अरे बेटा, जब पूरे गाँव वाले मिलकर उस गुफा में जाने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे तो तुम क्या कर लोगे? कोई बात नहीं बेटा, भगवान तुम्हारे बाबा की रक्षा करेंगे। जाओ, बहुत रात हो गई है, तुम अब सो जाओ। चिंटू रात भर सो नहीं पाता और वह अपने बाबा के बारे में सोचता रहता है। फिर वह फैसला करता है कि वह अपने बाबा और बाकी गाँव वालों को ज़रूर उस खूनी गुफा से वापस ला कर रहेगा। यही सोचकर वह आधी रात को जंगल की ओर चल देता है। जंगल का रास्ता बहुत डरावना होता है। चिंटू को बहुत डरावनी डरावनी आवाज़ें सुनाई देती हैं। लेकिन वह बिना घबराए उस गुफा की ओर चलता जाता है। कुछ ही देर में वह उस गुफा में पहुँच जाता है। गुफा में पहुंचकर उसे वहाँ कोई भी गाँव वाला दिखाई नहीं देता, सिर्फ़ डरावनी आवाज़ें ही सुनाई देती हैं। फिर वह हिम्मत जुटाकर गुफा में और अंदर की ओर जाता है। तभी अचानक उसके सामने एक चुड़ैल आ जाती है।
अरे ये कौन है जो इस गुफा में मरने के लिए आया है?
चिंटू उस चुड़ैल को देखकर हक्का बक्का रह जाता है। डर के मारे वह कांपने लगता है। उस चुड़ैल को देखकर चिंटू की हालत खराब हो जाती है, लेकिन वह भागता नहीं है और अपनी जगह पर डटा रहता है। चुड़ैल उसे बहुत डराने की कोशिश करती है, लेकिन वह अपनी जगह पर डटा रहता है। अरे, ये तो छोटा बच्चा है, ये तो मेरे किसी काम का नहीं है। इसे यहाँ से कैसे भगाऊं, ये तो मेरा सारा काम चौपट करवा देगा। दूसरी तरफ़ चिंटू को घर में न पाकर यशोदा घबरा जाती है। हे भगवान, अब चिंटू आधी रात को कहाँ चला गया? कहीं वह अपने बाबा को छुड़ाने उस खूनी गुफा की ओर तो नहीं चला गया? हे भगवान, अब मैं क्या करूँ? फिर वह भागती हुई शामू के घर जाती है और उससे मदद मांगती है। भैया, चिंटू घर से लापता है। वह अवश्य ही अपने बाबा को बचाने के लिए उस खूनी गुफा की ओर गया होगा। कृपा करके मेरी मदद कीजिए। फिर शामू भागकर बाकी के गाँव वालों के पास मदद मांगने जाता है। अरे भाई कालिया, चिंटू भी उस खूनी गुफा की ओर चला गया है। अब हम सबको मिलकर उसकी मदद करनी चाहिए। अगर एक बच्चा अकेला आधी रात को उस जंगल में खूनी गुफा में जाने की हिम्मत दिखा सकता है तो हमें अपने आप पर शर्म करनी चाहिए। तुम सही कह रहे हो शामू, चिंटू की हिम्मत को देखकर मुझमें भी हिम्मत आ गई। चलो, हम सब उस खूनी गुफा में चलते हैं, जो होगा देखा जाएगा। यही सोचकर कुछ गाँव वाले मिलकर उस खूनी गुफा की ओर जाते हैं। दूसरी तरफ़ वह चुड़ैल चिंटू को वहाँ से डरा कर भगाने की कोशिश करती रहती है, परंतु चिंटू अपनी जगह से नहीं हिलता।
अरे मूर्ख बालक, क्या तुझे मुझसे डर नहीं लगता? मैं तुझे कच्चा ही खा जाऊँगी। मैं तुझे आखिरी बार बोल रही हूँ, यहाँ से चला जा, नहीं तो अच्छा नहीं होगा। हे चुड़ैल, मैं अपने बाबा से बहुत प्यार करता हूँ। अगर वे मेरे लिए अपनी जान दे सकते हैं तो मैं उनके लिए अपनी जान देने को तैयार हूँ। मैं उन्हें लिए बगैर यहाँ से नहीं जाऊँगा। अब मैं तुमसे नहीं डरता। तुम्हें जो करना है कर लो। अरे यार, ये तो बहुत बहादुर है। यहाँ से जाने का नाम ही नहीं ले रहा। कहीं मेरी सच्चाई सबके सामने ना आ जाए, अब मैं क्या करूँ? तभी सब गाँव वाले हाथों में मशाल लिए वहाँ पहुँच जाते हैं। अरे बाप रे, यहाँ तो चुड़ैल है। अरे दैया रे दैया, भागो यहाँ से, वरना ये चुड़ैल हम सबको खा जाएगी। सभी गाँव वाले बहुत डर जाते हैं। अरे मूर्खों, डरो नहीं। देखो चिंटू उस चुड़ैल के पास ही खड़ा है। अगर ये चुड़ैल को खाना होता तो अब तक ये चिंटू को खा चुकी होती। ज़रूर दाल में कुछ काला है। तभी सब गाँव वाले चिंटू के पास जाकर उसके साथ खड़े हो जाते हैं। लगता है आज तुम सबकी मौत तुम्हें यहाँ खींच कर ले आई है। हे चुड़ैल, चिंटू की हिम्मत देखकर हम सब में भी तुम्हारा सामना करने की हिम्मत आ गई है। अब हम तुमसे नहीं डरते। तभी सब गाँव वाले हाथों में मशाल लिए चुड़ैल की तरफ़ बढ़ते हैं। अरे ये क्या, ये सब तो मेरी तरफ़ ही आ रहे हैं। अब तो मुझे यहाँ से भागना ही पड़ेगा। अरे देखो देखो, ये चुड़ैल तो दुम दबाकर भाग रही है। लगता है ये कोई चुड़ैल नहीं है, ज़रूर दाल में कुछ काला है। चलो इसका पीछा करते हैं। सब गाँव वाले चुड़ैल का पीछा करते हैं। तभी चुड़ैल का पीछा करते करते गाँव वाले ऐसी जगह पहुँच जाते हैं जहाँ उन्हें बाकी के सारे गाँव वाले मिल जाते हैं। वे सारे खुदाई का काम कर रहे होते हैं। वे लोग उन गाँव वालों को अपनी ओर आता देख खुश हो जाते हैं और अपनी आप बीती बताते हैं। कालिया, अरे भाई घनश्याम, तुम सब लोग यहाँ खुदाई का काम क्यों कर रहे हो? और तुम सब लोग वापस गाँव क्यों नहीं आए पिछले दो महीनों से? अरे क्या बताएँ भाई कालिया, ये औरत ने चुड़ैल बनकर हमें ज़बरदस्ती यहाँ कैद करके रखा हुआ था और खजाने के लालच में हमसे दिन रात यहाँ खुदाई करवाती रहती थी। जब भी कोई गाँव वाला हमारी तलाश में इस गुफा की ओर आता तो यह उसे डरावनी आवाज़ें निकालकर यहाँ से भगा देती थी और उसे अंदर नहीं आने देती थी और जो कोई भी अंदर आ जाता था तो उसे भी कैद करके यहाँ खुदाई के काम में लगा देती थी। तब सब गाँव वाले मिलकर उस चुड़ैल को पकड़ लेते हैं। मुझे माफ़ कर दो, मैं खजाने के लालच में तुम सबको डराती थी, मैं कोई चुड़ैल नहीं हूँ। मुझे मेरी गलती का एहसास है, तुम मुझे जो भी सजा दोगे मुझे मंजूर है।
कोई बात नहीं, तुम्हें तुम्हारी गलती का एहसास हो गया, यही बहुत है। मॉरल, हमें कभी भी डरना नहीं चाहिए और किसी भी भूत चुड़ैल में विश्वास नहीं करना चाहिए।
ये कहानी कहीं ना कहीं अगर आपके दिल को छुए तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा। Humanity should be our race, love should be our religion. Thanks for watching.